कहते हैं कि अगर आप किसी चीज़ को पूरी शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे आपको मिलाने में जुड़ जाती है। तो ऐसा ही है आपका YouTube channel. अगर आप भी YouTube पे वर्क करते हो तो आज मैं आपको बताऊंगा YouTube का एक्चुअल में एल्गोरिदम कैसा वर्क करता है, जो कि एक हकीकत है। और मैं भी इस चीज़ को काफ़ी दिनों से ऑब्जर्व कर रहा हूँ और बाकी यूट्यूबर का भी ऐसा ही ये वर्क करता है। अगर आपके भी YouTube चैनल पे वीडियोस पे Views बहुत कम आ रहे हैं, उसका ज़्यादा लोग उसको देख नहीं रहे, वॉच टाइम बहुत कम आ रहा है, तो आज के वीडियो में आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा कि कैसे एक्चुअल में YouTube का एल्गोरिदम वर्क करता है। अगर आप कितना भी अच्छा वीडियो बना लो, कितने भी अच्छे कंटेंट उस वीडियो में बता दो, कितना भी अच्छा एसईओ आप कर लो, टाइटल लिख लो, कीवर्ड लिख लो, सब कुछ अच्छा कर लो, लेकिन आपका वीडियो देखेगा कब, कौन देखेगा उस वीडियो को क्लिक करने के बाद कि इस, इसके अंदर इतने सारे अच्छे कंटेंट है, इसके अंदर उस वीडियो के अंदर इतने अच्छे कंटेंट है, इतना अच्छा प्रैक्टिकल नॉलेज दिया है, कब यूजर उस वीडियो को क्लिक करेगा। फर्स्ट इंप्रेशन अगर देखा जाए तो अगर आप कोई भी वीडियो अपलोड करते हो तो आपका फर्स्ट इंप्रेशन पड़ता है आपका थंबनेल का। अगर मेरी कैटेगरी है कि मैं टेक्निकल रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ और मैं टेक्निकल वीडियोस देखना पसंद करता हूँ, तो मैं किसी का भी सबसे पहले तो थंबनेल दिखता है। थंबनेल अगर मुझे अच्छा लगा तो ही मैं वीडियो को क्लिक करता हूँ, मतलब यूजर इंटरेस्टेड है तभी आपके वो थंबनेल को क्लिक करेगा, तभी आपका वो वीडियो देखेगा। अब फर्स्ट इंप्रेशन आपका पड़ता है थंबनेल का। तो यहाँ पे मैं आप बात करने वाला हूँ CTR के बारे में। दो चीजें बहुत मेन फैक्टर करती है एल्गोरिदम में YouTube के, जो कि आपकी वीडियोस को रिकमेंड करता है, आपकी वीडियोस को ज्यादा लोगों तक पहुंचाता है, लोग उस पर क्लिक करते हैं, लोग उसको देखते हैं। तो ऑडियंस रिटेंशन और click through rate, ये दो बहुत बड़े मेन फैक्टर है। काफी यूट्यूबर्स जो बड़े-बड़े हैं उन्होंने आपको ये चीज बताया भी होगा। मैं आपको क्लियर करूंगा CTR के बारे में, ऑडियंस रिटेंशन के बारे में भी बहुत बढ़िया प्रैक्टिकल वीडियो आने वाला है, वर्किंग में है, वो भी वीडियो आपको इसके बाद मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में मैं बात करने वाला CTR। CTR होता है click through rate. सबसे पहले तो जब कभी भी आप अपना वीडियो पब्लिश करते हो उसके लिए आप थंबनेल बनाते हो। थंबनेल आप जो भी बनाते हो वो आपकी वीडियो के साथ सबसे पहले लोगों तक जाता है, लोग उस पर क्लिक करते हैं। अब अगर, अगर आपके पास 100 सब्सक्राइबर है या YouTube ने आपकी वीडियो को 100 लोगों तक भेजा, तो YouTube 100 लोगों तक भेजेगा। अब उसमें से 50 लोगों ने आपकी वीडियो पे क्लिक किया, ठीक है, तो आपका CTR हो गया 50%। अब धीरे-धीरे YouTube ज्यादा लोगों को रिकमेंड करेगा आपकी वीडियो, तो click through rate आपके थंबनेल का मैटर करता है, आपके वीडियो का मैटर करता है कि CTR आपके वीडियो का कितना है। तो हमेशा याद रखिए कि आप जब कभी भी अपनी वीडियो पब्लिश करो उस, उसके 24 घंटे या 2 दिन बाद आप उसको एनालिसिस करो, एनालिटिक रिपोर्ट्स में आप जाके देखो, YouTube पे आप पर्टिकुलर वीडियो के साइड में आपको दिख भी रहा होगा, वहां पे आपको CTR दिखेगा आपके वीडियो का कि आपके थंबनेल पे लोग कितना क्लिक कर रहे हैं, क्योंकि अगर क्लिक ही नहीं करेंगे तो लोग कैसा उसको देख पाएंगे, ठीक है। तो YouTube जो एल्गोरिदम है वो यही एनालिसिस करता है कि अगर मैं 100 लोगों को वीडियो दिखा रहा हूँ तो उसमें से कितने लोग क्लिक कर रहे हैं। अगर मेरा click through rate बहुत कम है, 10% से भी नीचे, तो मतलब इसका मतलब है कि आपके वीडियो में वो दम नहीं है, आपके वीडियो में वो क्वालिटी नहीं है कि वो लोग उसको देखना पसंद करें।
ठीक है, तो click through rate अगर आपको इंक्रीज करना है तो उसके लिए आपको थंबनेल ऐसा बनाना पड़ेगा कि लोग आपके वीडियो को क्लिक करें। ठीक है, क्लिक, क्लिक अगर करेंगे तो ही वो वीडियो को देख पाएंगे। अब वीडियो के अंदर का कंटेंट आप कितना एंगेजिंग बनाता है उस पर मैटर करता है कि लोग कितने देर तक रुकेंगे। अब रुकने वाला पोर्शन आता है सीटी, ऑडियंस रिटेंशन में। ऑडियंस रिटेंशन को भी आपको एंगेज करना बहुत जरूरी है कि कितना परसेंट आपका लोग वीडियो देख रहे हैं, कितना परसेंट लोग आपके वीडियो पे वेट कर रहे हैं। अगर पांच मिनट का वीडियो है तो एटलीस्ट वो फोर्टी परसेंट या फोर्टी फाइव परसेंट तो वीडियो आपका देखना चाहिए, तभी यूट्यूब को लगता है कि नहीं, जो वीडियो लोग देख रहे हो काफी यूजफुल है, उसको मैं और आगे लोगों तक पहुंचाऊंगा। अब आप यही सोचो कि अगर कोई भी पर्टिकुलर वीडियो कोई अपलोड कर रहा है, उसके वीडियो में ही दम नहीं है ना, उसके थंबनेल में क्वालिटी नहीं है, तो लोग उसको देख ही नहीं रहे। उसने बहुत अच्छा वीडियो बना, बहुत अच्छा कैमरा है, बहुत अच्छा माइक है, फिर भी उसका वीडियो वर्क नहीं हो रहा है, लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा है, क्योंकि उसका जो फर्स्ट इंप्रेशन था फर्स्ट सौ लोगों का, उन्हीं ने उनको डाउन कर दिए। मतलब यूट्यूब ने सौ लोगों को तो भेजा, उसमें से सिर्फ दस लोगों ने देखे, वो भी क्लिक किए और छोड़ दिए। मतलब CTR click through rate तो बढ़ गया, लेकिन लोगों ने देखे ही नहीं, उस पर ऑडियंस रिटेंशन ही नहीं आया। तो यूट्यूब को लगा कि ये वीडियो कोई काम का नहीं है, मैं इसको नहीं करता हूँ रिकमेंड, दूसरे वीडियो को मैं रिकमेंड करता हूँ। मतलब दूसरे लोगों के वीडियो को सेम टॉपिक में वो रिकमेंड करेगा, आपके वीडियो को नहीं करेगा। अगर आपके वीडियो पे CTR प्रॉपर आ रहा है, मतलब एक एवरेज आप पकड़ के चलो कि दस परसेंट के ऊपर आपका CTR चाहिए, एटलीस्ट फिफ्टीन टू फोर्टीन परसेंट आपका CTR चाहिए, तभी यूट्यूब आपके वीडियोस को ज्यादा रिकमेंड में करेगा। अगर आपका CTR कम आ रहा है, दस परसेंट से नीचे आ रहा है, पांच परसेंट से नीचे आ रहा है, तो उसके लिए मैं आपको एक ऑप्शन बताऊंगा। आपको क्या करना है, आपका थंबनेल इंप्रूव करना है। जो आपने पहला थंबनेल लगाया और दो दिन तक आप वेट करो, अगर उसका CTR बहुत कम है, दस परसेंट से नीचे आ रहा है, तो आप उस थंबनेल को रिप्लेस करिए, उससे थोड़ा और इंप्रूव करिए, थोड़ा एडवांस बनाइए, तो इससे आपको हेल्प होगी आपके CTR इंक्रीज करने में। ठीक है, ये प्रैक्टिकल तरीका है, ये मैं अपने वीडियोस में करते रहता हूँ प्रैक्टिकली, कि जब मेरे वीडियोस पे Views कम आते फिर मैं उस पर थंबनेल चेंज करता हूँ, तो थंबनेल से भी काफ़ी इंप्रूवमेंट होता है। ऐसे मैंने पाँच छः वीडियो को इंप्रूव किया था जिससे मेरे Views काफ़ी बढ़ गए। तो ऐसा आप ट्राई करना, CTR आपको ध्यान रखना है कि दस परसेंट से ऊपर चाहिए, और ऑडियंस रिटेंशन भी इसी पे वर्क करता है। तो ये दो बड़े मेन फैक्टर है YouTube Algorithm के, जो आपकी वीडियोस को कहीं से भी कहीं लेके जा सकते हैं, मतलब जीरो से भी मिलियन तक लेके जा सकते हैं, सिर्फ ये दो फैक्टर्स है, एक है CTR और सेकंड है ऑडियंस रिटेंशन। आपके वीडियो पे वॉच टाइम आएगा, लोग रुकेंगे, जितना देखना वीडियो पसंद करेंगे तो यूट्यूब उसको और रिकमेंड करता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कि अगर कोई वीडियो जो वायरल हो रहा है ज्यादा, आप देखोगे तो उसमें टैग्स भी नहीं होते, ना प्रॉपर टाइटल होता है, ना डिस्क्रिप्शन होता है, लेकिन उसका जो ऑडियंस रिटेंशन होता है वो बहुत ज्यादा है। जैसे कि कोई वायरल वीडियो, उसका फोटो दिखा, लोग उस पर क्लिक करके देखते देखते देखते, उस पर रुकते, पूरा वीडियो देखते हैं। तो इससे यूट्यूब को लगता है कि नहीं, ये वीडियो काफी अच्छा है, मतलब इसका ऑडियंस रिटेंशन अच्छा है, इसका CTR अच्छा है, तो उसको वो और रिकमेंड करता है और ज्यादा लोगों तक पहुंचाता है। तो यही है यूट्यूब का एक्चुअली एल्गोरिदम वर्किंग।
तो ये अगर आपको नहीं पता था तो आप इस वीडियो में आई होप कि आपको समझ गया होगा कि एक्चुअल में यूट्यूब का एल्गोरिथम कैसे वर्क करता है। ये मैंने कई सारे वीडियोस में भी देखा है, अपने खुद ट्राई भी किया और लोगों के भी वीडियोस पे मैंने एनालिसिस करके ये मैंने खुद फाइंड किया है। अगर आपको भी ऐसा लगता है कि ऐसा हो सकता है तो आप ज़रूर इसको ट्राई करिए, ये 100% वर्किंग है। आप भी एनालिसिस कर सकते हो अपने एनालिटिक्स रिपोर्ट में जाके यूट्यूब। तो गाइस वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, बिकॉज आपको मेरे चैनल पे यूट्यूब रिलेटेड सारा प्रैक्टिकल नॉलेज डेली बेसिस में मिलता रहेगा। गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक पे। Thank you all.